दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर Girish Dubey. दोस्तों कमर हमारे शरीर का बहुत ही महत्वपूर्ण अंग होता है और इसकी देख रेख हमें बहुत ही सेंसिटिव होकर करना चाहिए, क्योंकि कमर में अगर दिक्कतें होती हैं तो हमारी सारी प्रक्रियाएं, हमारी सारे क्रियाकलाप बाधित होते हैं। इसलिए कमर पे हमें विशेष करके ध्यान देना होता है। दोस्तों अक्सर करके जो लोग ऑफिस में लंबे समय तक बैठते हैं, लंबे समय तक बैठने का उनका काम होता है, और जो लोग बहुत ज़्यादा बाइक चलाते हैं, बाइक का यूज करते हैं, बाइक चलाने से जो हमारे कमर पे जर्क पड़ता है, और जो औरतें लंबे समय तक kitchen में खड़ा होके खाना बनाती हैं और झुक के उन्हें काम भी करना पड़ता है, जैसे बर्तन धुलना, कपड़े धुलना, ये सब करती हैं, इन वजहों से होने वाली जो दर्द होती है काफ़ी परेशान करती हैं। अच्छा, एक चीज़ और ख़ास है, जो औरतें, जो प्रेग्नेंट औरतें होती हैं उनकी डिलीवरी होती है, जो सिजेरियन डिलीवरी होती है। सिजेरियन डिलीवरी का मतलब होता है ऑपरेशन से होने वाली डिलीवरी। ऑपरेशन होने के बाद औरतों के कमर में दर्द बना रहता है लंबे समय तक। अगर अगर उस दर्द पे ज़्यादा ध्यान ना दिया जाए, लोग अवॉइड कर देते हैं, तो ऐसे कंडीशन में वो कहीं ना कहीं हमें बहुत लंबे समय तक परेशान कर सकती है। तो इन्हीं सब परेशानियों को, इन सब वजहों से होने वाले दर्दों को ख़त्म करने के लिए जो आज प्रिकॉशंस, जो आज एक्सरसाइज मैं बताने जा रहा हूँ, वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। अतः आप इस वीडियो को पूरा देखें, बीच में स्किप बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि हर एक स्टेप, हर एक एक्सरसाइज आपके लिए बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण होगी। और अगर बीच से स्किप करते हैं तो कहीं ना कहीं हो सकता है वो महत्वपूर्ण एक्सरसाइज आप ना देख पाएँ, छूट जाए आपसे, और फिर आप जो है इस वीडियो का लाभ आपको ना मिल पाए। इसलिए वीडियो को पूरा देखें, बीच में स्किप बिल्कुल भी ना करें। तो चलिए दोस्तों आइए शुरू करें। दोस्तों सबसे पहले हम लेट जाएंगे, चौकी पे लेट जाएंगे या फर्श पे लेट जाएंगे। अगर आप फर्श पे लेटते हैं तो चटाई वगैरह कुछ बिछा लीजिएगा, अगर चौकी पे लेटते हैं कुछ बिछाने की ज़रूरत नहीं है। आप चौकी पे लेट जाइए, सीधा एकदम लेटिएगा, ध्यान से देखिए, पैर सीधा रहना चाहिए, हाथ एकदम सीधा साइड में रहना चाहिए। और पहली एक्सरसाइज करना शुरू करते हैं। राइट पैर को उठाएंगे, लगभग पैंतालीस से साठ डिग्री तक का कोण बनना चाहिए। अगर कोण नहीं मालूम है आपको कितना बनना चाहिए तो आप जो है हमारे पैर को देख सकते हैं, बस इससे ज़्यादा ऊपर नहीं उठानी है। पाँच सेकंड रोकना है, पाँच सेकंड रोकने के बाद में पैर को धीरे धीरे फिर रख देंगे। फिर दूसरी पैर को उठाएंगे, सेम उसी तरीके से उतनी ही ऊपर उठाना है। पाँच सेकंड रोकेंगे, पाँच सेकंड रोकने के बाद फिर धीरे धीरे पैर को नीचे रख देंगे। फिर राइट को उठाएंगे, पाँच सेकंड रोकेंगे, पाँच सेकंड रोकने के बाद में पैर को फिर धीरे धीरे नीचे रख देंगे। इस तरीके से हमें दस दस बार दोनों पैरों को करना है। अक्सर करके लोग ये समझ जाते हैं कि पहले हम एक पैर को दस कर लें, पहले सोचते हैं कि एक पैर को दस बार कर लें उसके बाद दूसरे पैर को करें। ऐसा नहीं करना है आपको, स्टेप बाय स्टेप करना है। एक पैर को उठाना है, पाँच सेकंड होल्ड करना है, फिर रख देना है। फिर दूसरी पैर को उठाना है, पाँच सेकंड होल्ड करना है, फिर रख देना है। इस तरीके से अल्टरनेट करके पैर को करना है और दस बार इस पैर को, दस बार उस पैर को करना है। दोस्तों देख लेते हैं दूसरी एक्सरसाइज करने कैसे करनी है। पहले हम अपने पैर को मोड़ लेते हैं, पैर को मोड़ लेंगे पूरा, इतना बीच में जितनी गैप बनी है उतनी गैप होनी चाहिए। हाथ को सीधा हम इस तरीके से ऊपर कर लेंगे। अब देखिए हमारा हाथ इसी तरीके से रहेगा, कमर से ऊपर कोई मोमेंट नहीं होगी। बस हमें क्या करना है, पैर को इधर लेके जाना है जितना जा पाए, जितना जाने में आपको प्रॉब्लम ना हो। पाँच पाँच सेकंड होल्ड करना है, फिर इधर लेके जाना है, पाँच सेकंड होल्ड करना है, फिर इधर लेके जाना है, पाँच सेकंड होल्ड करना है। इस तरीके से एक्सरसाइज करने पे हमारे कमर की जो दोनों तरफ की मांसपेशियां होती हैं उनमें खिंचाव आता है। खिंचाव होने से वो काफ़ी रिलैक्स होती हैं और आपके दर्द में काफ़ी लाभदायक होती हैं। दोस्तों ये दूसरी एक्सरसाइज हो गई। अब हम बात करेंगे तीसरी तीसरी एक्सरसाइज। हर एक्सरसाइज आपके लिए बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो तीसरी एक्सरसाइज देख लेते हैं। तीसरी एक्सरसाइज में भी हम क्या करेंगे, पैर को फोल्ड कर लेंगे और हाथ को एकदम सीधा रखेंगे। पैर को फोल्ड करने के बाद में हम कमर को उठाएंगे ऐसे, ये इतना उठाएंगे, पाँच सेकंड तक रोकेंगे। पाँच सेकंड का मतलब दोस्तों अगर मान लिया आपके सामने घड़ी नहीं है तो आप पाँच तक गिनती गिन सकते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। आराम आराम से फिर रख देंगे। फिर यहाँ थोड़ा सा रिलैक्स करेंगे, फिर कमर को उठाएंगे, पाँच सेकंड होल्ड करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर धीरे धीरे पैर को रख देंगे कमर को। इस तरीके से दस बार सुबह और दस बार शाम को करना है। दोस्तों अब बात करते हैं हम चौथे एक्सरसाइज और सबसे महत्वपूर्ण एक्सरसाइज जो है वो करने में भी काफ़ी आसानी है। आप ऐसे लेटे रहेंगे, लेटने के बाद साइकिलिंग करनी है। साइकिलिंग जैसे साइकिल चलाई जाती है, पैर को दोनों मोड़ेंगे, ये पूरा ये पूरा पीछे आएगा पैर, पूरा सीधे हो सीधा होगा, ये इस तरीके से ये आपको करना है। दस बार सीधा करना है और फिर सेम इसी कंडीशन में उल्टा लेके आना है। दस बार पैर को उल्टा करना है। फिर हम लगभग पाँच सेकंड का रेस्ट लेंगे, फिर उठाएंगे, फिर ये दस बार आगे से, फिर दस बार पीछे से, फिर पाँच सेकंड का हम रेस्ट लेंगे। इस तरीके से पाँच बार हमको पाँच स्टेप करना है। तो दोस्तों हमें उम्मीद है यह वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर लें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं pain free pain free with doctor Girish Dubey के चैनल से इस तरीके के वीडियो लाता रहता हूं जो आपके शरीर के स्वास्थ्य के लिए काफ़ी ही लाभदायक होती हैं।